लेकिन राश्पती द्रोपदी मुर्मू को राश्पती की पद की गरिमा को रखते हुए बहार आना चाहिए और मनीपुर की सरकार की बरखास्तगी करने चाहिए और भारत सरकार जो केंदर दिल्ली में सत्ता में बैटी हुई है उसे सवाल जवाब करना चाहिए आज देश की बिनमना ये हो गई है कि देश का खिलारी सरक्पे है, देश की महिलाई सरक्पे है देश का युवा सरक्पे है, देश के बड़े बुजुर्ग सरक्पे है, देश का नौकरसाख सरक्पे है, देश का मजदूर सरक्पे है मुझे चाहिए कलम और किताब हाथ में मुझे पत्थर और जंडा नहीं चाहिए यह ता कि उसका जन्म एक आदिवासी परिवार में हुआ उसका जन्म एक सामनती परिवार में नहीं हुआ मुझे और तमाम जो 140 क्रोर जो भारत की जनता है उसको भरोसा है लेकिन राश्पती द्रोपदी मुर्मू को राश्पती की पद की गरिमा को रखते हुए बहार आना चाहिए और मनीपूर की सरकार की बर्खास्त की करने चाहिए और भारत सरकार जो कैंद्र दिल्ली में सत्ता में बैटी हुई है उससे सवाल जबाब करना चाहिए लेकिन मुझे उम्मीद तो है लेकिन वह उम्मीद पे खरा नहीं हो पा रही है बिलकुल होगा अगर वह राश्पती है देस की तो क्यों नहीं सवाल करा होगा अगर वह देस की पर्थम नागरीक है तो उनकी पहली हम लोगोंने माना था और आधिवासिवाद के समुधाई के जो लोग हैं जो महिलाएं और बुजुर्ग हैं उन्होंने माना था कि एक महिला आई है राश्टपती तो महिलाओं की बात करेगी लेकिन महिलाओं की बात नहीं कर रही है तो देश सरमिन्दा महसूस करता है मैं सविधान पर सवाल नहीं करो, सविधान के दाइरे में और सविधान पर विस्वाद से, इसलिए मैंने उम्मीद रखा और विस्वाद जताया कि दुर्वपधी मुर्वू बहार आए और देश की लोकतंत की रक्षा के लिए सवाल जवाब करे और देश की रक्षा के अपने हातों में ले सुनिए आज देश की बिनमना ये हो गई है कि देश का खिलारी सरक्पे है देश की महिलाई सरक्पे है देश का यूबा सरक्पे है देश के बड़े बुजुर्ग सरक्पे है देश का किसान सरक्पे है और देश के आम जन सरक्पे है देश में आज हो क्या रहा है छेत्रबाद के नाम पे लराई हो रही है पंत्रबाद के नाम पे लराई हो रही है देश में हो क्या रहा है महबत की दुकान चलाने वाले को है देश बिरोधी कह दिया जा रहा है देश मे आज क्या हो रहा है देष में नफरत की बाजार सज रही है आज же सुनिए आप जैसे पत्रकार लोग की 2024 में मोधी सरकार बनेगी आप जैसे पत्रकार लोग बिल्कुल चीन रहे हैं आप जैसे पत्रकार लोग उस में अंदे हो माँ और बेटी जिन्दा जला दिया जाता है आप उस समय अंदे हो जाते हो एक सुनिए मद्धा पर्देश क्या आपने सवाल आपने पूरा किया नहीं था और मैं जवाब दिया था अपने बीच में जवाब को काड़ दिया था अब मेरी बात हुआ राम मंदिर से रोजगा राम मंदिर में आप ये बताई है अगर मानते हैं एक याखी बात करते हो नँ आप लूख तो आप हिम्मत जताएए उस ट्रस्ट में उस तर्स्ट का अध्यक्त किसी दलीट को बनाईए आप अगर मानते हैं कि राम सुनिए वही तो मैं बता रहा हूं ना ओवी सी है ना स्टी है और जिस राज जिसने राम मंदिर की लड़ा ही लड़ा उसकी हत्या कर दी गई और बता दिया गए कि सुसाइड हो गया तो बात तो हाथ ही नहीं सुनिए फूल बर्साने से क्या रोजगार मिल जाएगा ये तो सदासर आप मान है कि आपकोOUGH पर फूल बरसा दिया जाएगा और आपके हाथ में पत्तर ऑफ में मुझे पत्तर और जंडा नहीं चाहिए है ना है मैं पत्तर और जंडा सुनिए साफ मैं तो कह रहा हूं जहां वहां वहां भी बताइगे आपका जो सदन है जहां राष्ट महादया बैठती है उनका जो पिठा सीन है.'' और मैं कैना हो सदन तो छोड़ दीजे जहां बैठें £2 ही बुद्धा दिखेंगे मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये देश अगर देश से बाहर प्रदान मंत्री मोधी जाते हैं तो बुद्धा की धर्ती के नाम से जाना जाता है बुद्धा की धर्ती के नाम से निताम मानी ने भी बाहर जाके बोल जाई सुनिए जैसरी राम एक जगह एक जगह है और गौतम बुद्धा अपनी जगह है गौतम बुद्धा धर्म की सांती के लिए जाने जाते हैं